साथियों, आज हम बात करेंगे बियरिश हरामी कैंडल के बारे में। जो बियरिश हरामी कैंडल होता क्या है, ये एक्चुअली अप ट्रेंड, अगर मार्केट जब अप ट्रेंड में होता है और उस दौरान मार्केट लगातार एक न्यू हायर हाई बनाते हुए जा रहा होता है, उस दौरान यानी कि मार्केट एक अप ट्रेंड में होता है और अप ट्रेंड के दौरान एक यहाँ पे बियरिश कैंडल दिखाई देता है। जो बियरिश कैंडल होता है वो बियरिश कैंडल जो होता है वो खास करके जो bullish candle है, लास्ट bullish candle, वो लास्ट bullish candle के इस प्रकार से अंदर आता है। ध्यान से समझिएगा, कुछ इस प्रकार से ये दिखाई देता है। एक बार फिर से हम आपको लाइनिंग ड्रॉ करके दिखा देते हैं कि ये कुछ इस प्रकार से नज़र आते हैं, जिससे कि ये एक जैसे लग रहा है, क्योंकि ये इसका नाम बियरिश हरामी इसलिए पड़ा है क्योंकि ये जापान भाषा में आपको पता है कि कैंडल की उत्पत्ति हुई है और जापान भाषा में ये जो कैंडल है, लेडीज़ वहाँ को जो गर्भवती महिला होती है उनको वहाँ जो है हरामी कहा जाता है। तो ये उसी टाइप से दिख रहा है, इसलिए इसका नाम बियरिश हरामी कैंडल है, ठीक है। तो ये बियरिश हरामी कैंडल जब अप ट्रेंड के स्टार्ट, जब मार्केट लगातार अप ट्रेंड में हो वहाँ पे बनता है और देन उसके बाद मार्केट नीचे गिर जाता है। आइए हम आपको इसको दिखते हैं चार्ट पे क्या ऐसा होता है या नहीं। साथियों, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मार्केट एक यहाँ पे आप देखिए ध्यान से कि मार्केट क्या है कि मार्केट एक अप ट्रेंड में था और यहाँ पे एक मार्केट अप ट्रेंड में था, यहाँ से मार्केट ऊपर जाने की कोशिश कर रहा था और यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा क्या, बियरिश हरामी कैंडल, और देन उसके बाद मार्केट नीचे गिर जाता है, ठीक है। तो बियरिश हरामी कैंडल को सबसे पहले आप पहचानना सीखो, ट्रेडिंग करना बाद में हम आपको सिखाएंगे, ठीक है। तो चलिए आगे नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करते हैं। हमारे पास है tweezer top and tweezer bottom. Tweezer top आपको नाम से ही समझ में आ रहा होगा, tweezer top and tweezer bottom. Tweezer top क्या होता है कि Tweezer टॉप का जो फर्स्ट कैंडल होता है वो कुछ भी हो चलेगा, Tweezer टॉप का फर्स्ट कैंडल कुछ भी हो चलेगा, लेकिन जो सेकेंड कैंडल होता है वो बियरिश होना अनिवार्य है, ठीक है। सेकेंड कैंडल बियरिश होना अनिवार्य है। Tweezer टॉप नाम से आपको लग रहा है, उनका दोनों ऊपर का जो होता है वो दोनों सेम होना चाहिए, यानी कि दोनों का जो हाई होता है वो सेम होना चाहिए, ठीक है। तो इसे हम Tweezer टॉप बॉटम कैंडल कहते हैं। और जब नीचे दोनों का सेम हो, नीचे में ऐसा कोई प्रावधान नहीं है, लेकिन नीचे दोनों का सेम होना चाहिए, नीचे दोनों का लो सेम हो, तो इसे हम Tweezer बॉटम कहते हैं। समझ में आ रहा होगा। ये Tweezer बॉटम हम कैंडल कब पहचानेंगे, जब दोनों का लो सेम है तो इसे हम Tweezer बॉटम कहेंगे। एंड दो, जब दोनों का हाई सेम हो, हाई सेम हो, फर्स्ट कैंडल कुछ भी हो चलेगा, लेकिन सेकेंड कैंडल जो लास्ट कैंडल है वो बियरिश होना अनिवार्य है। देन उसके बाद मार्केट में क्या होता, आइए हम चार्ट पे देखते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मार्केट एक डाउन ट्रेंड में था और यहाँ पे एक Tweezer बॉटम कैंडल का निर्माण होता है। आपको यहाँ पे दिख रहा होगा Tweezer बॉटम कैंडल का निर्माण होता है। आप यहाँ पे देख लीजिए कैसा दिखता है। दोनों का लो यहाँ पे क्या है, सेम है। देख सकते हैं यहाँ पे दोनों का लो क्या है, सेम है। देन उसके बाद मार्केट ऊपर चला जाता है, ठीक है। तो ये है Tweezer बॉटम। आइए देखते हैं Tweezer Tweezer top. Tweezer top क्या है कि आप शायद हम आपको बता चुके हैं, जो Tweezer टॉप में जो ऊपर यानी कि जो दोनों का हाई होता है वो सेम होता है। आप देख लीजिए किस प्रकार से यहाँ पे दिख रहा है। एक बार फिर से हम आपको अच्छे से हटा देते हैं, आप इसको देखिए, इसको कहते हैं Tweezer टॉप, ठीक है। नेक्स्ट कैंडल हमारा Tweezer टॉप है। Tweezer टॉप आप अच्छे से देखिए, और Tweezer टॉप यहाँ पे निर्माण होता है और Tweezer टॉप बनने के बाद मार्केट देन वहाँ से नीचे गिर जाता है। तो ये है tweezer top and tweezer bottom. Tweezer top का भी हम बात किए और पीछे हमने किया था Tweezer बॉटम। तो दोनों शायद आप, हमें उम्मीद है कि ये दोनों चीज़ें आपको क्लियर हो गया होगा कि Tweezer टॉप कहाँ काम करता है एंड Tweezer बॉटम कहाँ काम करता है, हमें कहाँ ट्रेड लेना चाहिए और कहाँ नहीं लेना चाहिए, ये सारी चीज़ें हम आपको बाद में बताएंगे। बाकी अभी आपको देखने से आपको समझ में आ गया होगा और आप पहचान लेंगे। अगर आप हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सबसे पहले जा करके आप हमारे चैनल को कीजिए सब्सक्राइब, ताकि बहुत ही बेहतरीन एजुकेशन पर्सन टोटल चीज़ें candlestick and chart pattern का ए टू जेड चीज़ें आपको मिलेगा। साथ ही साथ ट्रेडिंग का ए टू जेड क्लास आपको यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट में प्रोवाइड किया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।